दोस्तो स्टार प्लस का शोव इमली आज दर्शकों के सबसे पसंदिदा टीवी शोव में से एक है जिसके शुरुवात से ही गश्मीर महाजने, सुंबुल तौकीर और मयूरी देश मुख ने इसे पॉपलर किया है तो वहीं इस शोव से अभिनेता फैमान खान ने भी दर्शकों के दिलों में अपनी बेहत खास जगा बना ली है जिनका आरियन सिंग राठोर का करदार दर्शकों को काफे जादा पसंदाता है जिसके वज़े से दर्शक इन्हें अपना सबसे जादा फेवरिट भी बताते है लेकिन दोस्तों आप अभिनेता फैमान खान के बारे में सब जानते ही होंगे पर किया आप इनके Real और Real Life प्यार के बारे में जानते हैं कि वो कौन है क्या करती है और कैसे दिखती है शायद नहीं जानते होंगे इसलिए आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इनी सभी जबाब देने वाले हैं तो बनी रही हमारे साथ इस वीडियो की अंतक साथ इस दमदार अभिनेता के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें इमली सीरियल में आरियन सिंग राठोर का करदा निभा कर लाखो करोडों दर्शकों का खुब मनुरंचन करने वाले अभिनेता फेहमान खान का जन्म 4 सितंबर 1990 को बैंगलूरू में हुआ था और इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई भी यही से कम्प्लेट की थी वहीं अगर बात करें के अभिने करियर के बारे में तो इन्होंने अपनी आग्टिं करियर की शुरुवात थेटर से के थी जी हां फहमान खान टीवी इंडेस्टी में आने से पहले लंबे समय तक थीटर में काम कर चुके हैं जहां थीटर में सालों तक काम करने के बाद इने शाट फिल्म वेड जोइंटस में अभिने करने का मौका मिला जिसके बातों इन्होंने कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखा और अपना टाइम भी आएगा मेरे डैट की दुलहनिया और क्या कसूर है अमला का जैसे कई शोज में काम किया जिन्होंने आज भी अपने आक्टिंग करियर को बरकरार रखा हुआ है जो एमली सेरियल में आरियन कोई और नहीं बलकि इमली ही है जिनके साथ शुरुवात में भले ही इनकी काफे जादा नोग जोक और तु तु मैवाला रिष्टा क्यों ना देखने को मिलता हो पर जैसे जैसे इन दोनों ने एक दूसरे को जाना तभी से आरियन यानि के फहमान इमली से दिल लगा बैठ है और यही वज़ा है कि आरज रियमली के छोटे छोटे खुशियों का भी खयाल रखते हैं और उसके लिए किसी भी हद तक गुजरने को तयार हो जाते हैं लेकिन अगर बात करें के रियल लाइफ और प्यार के बारे में तो आपको बता दें इनके रियल लाइफ गर्फरि से फैशन डिजाइनर है जो कि अपनी लाइफ में काफे सफल है वही खबरों की माने तो इनकी गर्फरेंड ने हाँ जावेद काफे ज़ादा खुपसूरत भी है जो कि अपनी परस्टनाल्टी को काफे अच्छ से मेंटेंड करके भी रखती है और इसी वज़े से लोग इन तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें